हे गाइस वेलकम और welcome back to my YouTube channel. तो गाइस आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि उत्तराखंड विन्सर ईयर बुक 2023 से मैंने लिया है। ये आपका ऐसा टॉपिक है जिसको कि एक तरह से करंट अफेयर के रूप में आपसे पूछा जाता है। पुरस्कार जितने भी होते हैं वो आपसे करंट के पूछे जाते हैं कि बताइए 2021 में या 2022 में किसको कौन सा पुरस्कार मिला। और बात करें उत्तराखंड की तो हमारे जो ukpsc, UKSSSC एग्ज़ाम करवाते हैं तो यहाँ पर उत्तराखंड आती है आपकी 40 मार्क्स की, मतलब कि जितने भी उत्तराखंड है वो 40 मार्क्स की आती है। साथ ही साथ उसमें आपको करंट अफेयर भी दे दी जाती है जिसमें कि उत्तराखंड करंट अफेयर के क्वेश्चन होते हैं। तो उत्तराखंड करंट अफेयर से क्या पूछा जाता है कि उत्तराखंड के जितने भी लोगों को पुरस्कार मिले हैं हाल ही में, प्लस वो किस क्षेत्र में उनको मिले हैं, वो उत्तराखंड के किस जिले के निवासी हैं, तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन बनता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम देख लेते हैं पद्म विभूषण जो कि जनरल बिपिन रावत को मिला। अब इनको तो आप सभी जानते होंगे क्योंकि ये देश के पूर्व सेनाध्यक्ष और सबसे इंपॉर्टेंट बात की प्रथम chief of defence staff CDS, ये मैंने आपको पिछली वीडियो में भी बताया जिसमें मैंने आपको वीर लोगों के नाम बताए कि उत्तराखंड आजकल जो है किन लोगों के नाम से जाना जा रहा है। तो देखिए जनरल बिपिन रावत को मरणोपरांत पद्म विभूषण सम्मान से अलंकृत किया गया। तो आपको याद रखना है जनरल बिपिन रावत को पद्म विभूषण सम्मान जो मिला कब मिला? मरणोपरांत मिला। जनरल बिपिन रावत सेना के सर्वोच्च पद थल सेना अध्यक्ष के रूप में अपना कार्यकाल पूरा करने के बाद देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बनाए गए थे। 8 दिसंबर 2021 को एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में उनकी और उनकी पत्नी सहित 12 लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो देखिए जनरल रावत जो कहाँ के हैं, पौड़ी गढ़वाल के सैण गांव निवासी हैं। तो ये आपसे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ये कई एग्जाम पेपर में आपसे पूछा गया है, आपसे ही पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में भी पूछा गया था कि जनरल बिपिन रावत किस जिले के निवासी हैं। अब देखिए आप उनको आ, उनके जो पिता हैं लक्ष्मण सिंह रावत भी सेना में अधिकारी थे। बिपिन रावत ने देहरादून और शिमला में शिक्षा ली थी। आईएमए देहरादून से वो पास आउट होने के बाद 16 दिसंबर 1978 को सेकंड लेफ्टिनेंट के रूप में भारतीय सेना में शामिल हुए थे। तो ये भी आपको उनके बारे में याद रखना है। सेवाकाल के दौरान उन्हें परम विशिष्ट सेवा पदक, उत्तम युद्ध सेवा पदक, ये उनके जो कुछ पदक हैं जो उनको सेवा काल के दौरान ही मिले। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो है पद्म विभूषण सम्मान जो कि उनको मरणोपरांत मिला था। ठीक है, तो आपको पता चल गया कि वो जो है पद्म विभूषण सम्मान उनको मिला है, वो कब मिला है? मरणोपरांत मिला है। और उनका जो निवास स्थान है ये आपसे पूछ लिया जाएगा पौड़ी गढ़वाल के सैण गांव में। ठीक है, अब देखिए आगे देख लेते हैं।
आगे भी है एक और पद्म विभूषण पुरस्कार जो कि विक्टर बनर्जी को मिला। भारतीय और विदेशी सिनेमा में अभिनेता के रूप में विशिष्ट पहचान बनाने वाले विक्टर बनर्जी को पद्म भूषण सम्मान से अलंकृत किया गया। तो फ्रेंड्स, अगर ऐसे क्वेश्चन बनता है कि विक्टर बनर्जी है, उनको पद्म विभूषण पद्म भूषण जो पुरस्कार मिला वो किस लिए मिला, किस क्षेत्र के लिए मिला, तो वो किसके लिए मिला? अभिनय के लिए मिला, क्योंकि वह एक अभिनेता थे। ठीक है, अब देखिए विक्टर बनर्जी मसूरी के रहने वाले थे, यानी कि वो किस जिले के रहने वाले हैं? देहरादून जिले के। उन्होंने विश्व को उत्तराखंड आंदोलन से रूबरू कराने में अहम भूमिका निभाई थी। विक्टर बनर्जी ने हिंदी और बंगाली फिल्मों के लिए यादगार भूमिका निभाई है। विदेशी फिल्मों में भी उन्होंने काम किया है। उत्तराखंड आंदोलन और इस दौरान मसूरी में हुए गोलीकांड को आप सभी पता ही होगा आपको, मसूरी में गोलीकांड हुआ था। उसके बाद होने वाले उन्होंने वॉशिंगटन पोस्ट में एक लेख लिखा था जिसने पूरे विश्व को उत्तराखंड आंदोलन की जानकारी दी थी। तो अभिनेता थे ये, अभिनेता हैं ये, तो अभिनेता की अभिनय के क्षेत्र में इनको पद्म भूषण पुरस्कार मिला। और आपको ये भी पता चल गया कि ये कहाँ के रहने वाले थे, ये देहरादून मसूरी के रहने वाले थे। इतनी बातें आपको पता होनी चाहिए। तीन जो है मेन टॉपिक इसमें रहते हैं, क्षेत्र और क्या, उनको जो है वो निवासी कहाँ के हैं, प्लस उनका जो कार्य क्षेत्र है वो क्या है, और उनको कौन सा सम्मान मिला। अब देखिए पद्मश्री पुरस्कार है तो सम्मान कौन सा है? पद्मश्री। किस किस को मिला है उत्तराखंड में? डॉक्टर माधुरी बर्तवाल को, बसंती देवी को और वंदना कटारिया को। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये तीनों महिलाओं की जो पुरस्कार हैं पद्मश्री पुरस्कार, इनमें से ऐसे पूछ लिया जाता है कि ये किस किस क्षेत्र से आती हैं। माधुरी, आपको मिलान में भी दे दिया जाएगा कि आ, मिलान कीजिए, ठीक है, व्यक्ति और उनके क्षेत्र से मिलान कीजिए कि इनको पद्मश्री किस क्षेत्र में मिला है। तो माधुरी बर्तवाल जो है वो एक लोक गायिका है उत्तराखंड की। कोसी बचाओ आंदोलन की बसंती देवी हैं और हॉकी खिलाड़ी आप जानते होंगे खेल से संबंधित हैं ये वंदना कटारिया। तो इन तीनों को ही पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। फिर से मैं रिपीट कर रही हूँ, जो माधुरी बर्तवाल हैं वो उत्तराखंड की लोक गायिका हैं, कोसी बचाओ आंदोलन के लिए बसंती देवी हैं, ठीक है, और हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया हैं। डॉक्टरी डॉक्टर डॉक्टर माधुरी बर्तवाल को लोकगीतों के संरक्षण के लिए जाना जाता है। वे आकाशवाणी में पहली महिला म्यूजिक कंपोजर भी हैं। वे मूल रूप से पौड़ी जनपद के लैंसडाउन की रहने वाली है। बसंती देवी पिथौरागढ़ की निवासी हैं और पर्यावरण के क्षेत्र में लगातार सक्रिय भी हैं। उन्हें भी पद्मश्री सम्मान से अलंकृत किया गया है कोसी नदी को पुनर्जीवित करने के लिए। फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है ना, ये कोसी नदी को पुनर्जीवित करने के अभियान में बसंती देवी की महत्वपूर्ण भूमिका रही है। ये आपका क्वेश्चन बना के आता है कि कोसी नदी को पुनर्जीवित करने के लिए किसकी सबसे अधिक भूमिका रही, तो बसंती देवी राइट आंसर उसका होगा और पद्मश्री भी इनको इसलिए मिला है। उन्हें कई सामाजिक संस्थाएं पुरस्कृत भी कर चुकी हैं। हरिद्वार की निवासी कौन है? हॉकी खिलाड़ी वंदना कटारिया को, तो इनको भी पद्मश्री पुरस्कार मिला गया है।
वंदना जो है एक साधारण परिवार से निकलकर हॉकी खेल में बुलंदी तक पहुँची है। 2020 के ओलंपिक में उन्होंने हैट्रिक लगाई। 125 वर्षों के ओलंपिक इतिहास में यह पहला अवसर था जब किसी भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी ने यह कारनामा करके दिखाया था। अब है छह पुलिस अधिकारी सम्मानित। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर उत्तराखंड के एडीजी अभिनव कुमार को उत्कृष्ट सेवा के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक देने की घोषणा की गई। पाँच अन्य अधिकारियों को पुलिस पदक प्रदान करने की घोषणा की गई। जिन पाँच पुलिस अधिकारियों को पुलिस पदक देने की घोषणा की गई, उस, उनमें थे धन सिंह तोमर, नंदन सिंह बिष्ट, गणेश लाल, महेंद्र चंदोला और रमेश चंद्र भट्ट। तो ये छह पुलिस अधिकारियों के नाम भी आपको याद होने चाहिए। अब है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार। यह मिला 24 जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली में आयोजित एक समारोह में उत्तराखंड के डिजास्टर मिटिगेशन एवं एंड मैनेजमेंट सेंटर डीएमएमसी को वर्ष 2020 का सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार प्रदान किया गया। प्रधानमंत्री से यह पुरस्कार उत्तराखंड के पूर्व आपदा प्रबंधन सचिव ए एस मुरुगेशन ने ग्रहण किया। वर्ष 2020 के व्यक्तिगत श्रेणी में यह पुरस्कार सीआईएसएफ के पूर्व डीजी कुमार मुकुल सिंह को प्रदान किया गया। वर्ष 2019 के लिए पुरस्कार एनडीआरएफ की आठवीं और नौवीं बटालियन को दिया गया। अब देखिए, अब है इंडिया ओपन चैंपियन जो है लक्ष्य सेन को मिला और यह किससे संबंधित है? आपसे पूछ भी लिया जाता है कि लक्ष्य सेन किस खेल से संबंधित है, तो ये बैडमिंटन से संबंधित है और यह अल्मोड़ा जनपद के Lakshya Sen India Open badminton tournament में पुरुष एकल खिताब जीतने वाले तीसरे भारतीय खिलाड़ी बन गए हैं। 16 जनवरी 2022 को सेन ने सिंगापुर के लो कीन यू को हराकर उपलब्धि हासिल की। लक्ष्य सेन ने बर्मिंघम में हुए कॉमनवेल्थ खेलों में स्वर्ण पदक जीता। इसके अलावा सात्विक व चिराग की जोड़ी पुरुष युगल खिताब जीतने वाली देश की पहली जोड़ी बनी। उन्होंने तीन बार की विश्व चैंपियन रही इंडोनेशिया की टीम को भी हराया। अब आते हैं हमारे संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। ये क्वेश्चन आपका पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में भी आया हुआ था, आगे भी इसके आने की संभावना है। संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार किस किस को मिला? नरेंद्र सिंह नेगी एवं दीवान सिंह बजेली को मिला। उत्तराखंड के प्रख्यात लोक गायक और गढ़वाली रचनाकार हैं नरेंद्र सिंह नेगी और सोमेश्वर अल्मोड़ा के दीवान सिंह बजेली को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। लोक गायक नरेंद्र सिंह नेगी ने अपनी पाँच दशक की संगीत यात्रा में सैकड़ों गीत गाए हैं, उन्हें संगीतबद्ध किया। अधिकांश गीत उन्होंने खुद भी लिखे हैं। 26 जून 2019 को गुवाहाटी में हुई संगीत नाटक अकादमी की बैठक में श्री नेगी को यह पुरस्कार देने की घोषणा की गई थी और 9 अप्रैल 2022 को नई दिल्ली स्थित विज्ञान भवन में आयोजित एक गरिमामय समारोह में देश भर के 45 कलाकारों को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। तो कब मिला?
9 अप्रैल 2022 को संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार मिला नरेंद्र सिंह नेगी और दीवान सिंह बजेली को। ठीक है, अब देख लेते हैं दीवान सिंह बजेली के बारे में। अल्मोड़ा ज़िले के सोमेश्वर तहसील के कलेत गाँव में सन उन्नीस में जन्मे दीवान सिंह बजेली को प्रदर्शन कला के क्षेत्र में विद्वतापूर्ण योगदान के लिए वर्ष 2018 का संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया। छियासी वर्षीय बजेली जी पूरे चार दशक से नाट्य समीक्षक तथा लेखक के तौर पर सक्रिय हैं। कुमाऊनी लोक कथाओं और कहानियों को विश्व में पहचान दिलाने में उनका विशिष्ट योगदान है। अब देखिए, आगे देख लेते हैं राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार 2022 किसको मिला। उत्तराखंड के दो शिक्षकों प्रदीप नेगी और कौस्तुभ चंद्र जोशी को इस वर्ष राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्रदान किया गया। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, प्रदीप नेगी और कौस्तुभ चंद्र जोशी को यह पुरस्कार शिक्षक दिवस के अवसर पर नई दिल्ली में आयोजित एक समारोह में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने प्रदान किया गया। अब है कौस्तुभ चंद्र जोशी नैनीताल में प्रतापपुर स्थित एसडीएस राजकीय इंटर कॉलेज के प्रधानाचार्य हैं और प्रदीप नेगी हरिद्वार स्थित बीएचईएल इंटर कॉलेज में प्रवक्ता के पद पर कार्यरत हैं। अब देखिए, दोनों शिक्षकों को शिक्षण में नवाचार के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया। तीलू रौतेली पुरस्कार, अब ये पुरस्कार आपका पटवारी के एग्जाम में भी पूछ लिया गया था कि जो उत्तराखंड का तीलू रौतेली पुरस्कार है वो किस क्षेत्र में दिया जाता है, तो यह उल्लेखनीय कार्यों के क्षेत्र में दिया जाता है। ठीक है, महिला बाल विकास विभाग ने राज्य की 12 महिलाओं को तीलू रौतेली पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया। राज्यपाल लेफ्टिनेंट जनरल कौन है? गुरमीत सिंह। और विभागीय मंत्री कौन है हमारी? रेखा आर्य ने पुरस्कार प्रदान किए। जिन महिलाओं को पुरस्कार दिए गए उनमें अल्मोड़ा की डॉक्टर शशि जोशी, बागेश्वर की दीपा आर्य, हरिद्वार की प्रियंका प्रजापति, उधम सिंह नगर की प्रेमा विश्वास, चंपावत की मंजू बाला, चमोली की मीना तिवारी, उत्तरकाशी की लता नौटियाल, देहरादून की नलिनी गोसाई, नैनीताल की विद्या महतोलिया, पौड़ी की सावित्री देवी, पिथौरागढ़ की दुर्गा खड़ियात और रुद्रप्रयाग की गीता रावत शामिल। इनके साथ ही 35 महिलाओं को आंगनबाड़ी पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया। अब है केदार सिंह रावत पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार। तो अब देखिए, ये पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है। ये प्रसिद्ध पर्यावरणविद और समाज सेवी सच्चिदानंद भारती को वर्ष 2022 का केदार सिंह रावत पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार दिया जाएगा। पेशे से शिक्षक, पौड़ी जिले के निवासी सच्चिदानंद भारती, आप इनको पानी राखो आंदोलन के परिणता के रूप में भी जानते होंगे। इस आंदोलन के तहत चाल खाल बनाकर क्षेत्र में पानी बचाने में उनका महत्वपूर्ण योगदान है। अब देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपने उत्तराखंड जी के पढ़ते होंगे तो आप चाल खाल आता है ना आप एक शब्द, तो ये पानी जो है पानी से संबंधित है ये शब्द चाल खाल।
अब है केदार सिंह रावत पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार की शुरुआत 2014 में की गई थी। केदारनाथ घाटी के रामपुर न्यालसू क्षेत्र में चिपको आंदोलन चलाने वाले केदार सिंह रावत के नाम पर यह पुरस्कार सीपी भट्ट पर्यावरण एवं विकास केंद्र की ओर से दिया जाता है। अब देखिए, पूर्व में यह पुरस्कार अपने गीतों से पर्यावरण संरक्षण का संदेश देने के लिए प्रसिद्ध लोक गायक नरेंद्र सिंह नेगी को प्रदान किया गया था। अब आपको इतना भी याद रखना है कि नरेंद्र सिंह नेगी को भी यह पुरस्कार दिया गया था। अब है हमारा शैलेश मटियानी पुरस्कार 2022। शिक्षक दिवस के अवसर पर शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? 5 सितंबर को मनाया जाता है। 2022 को देहरादून स्थित राजभवन में आयोजित एक समारोह में राज्य स्तरीय शैलेश मटियानी शिक्षक पुरस्कार प्रदान किए गए। राज्य भर में शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को, शिक्षकों को यह पुरस्कार प्रदान किया गया। इस वर्ष 39 शिक्षकों को शैलेश मटियानी पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इनमें प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय और प्रशिक्षण संस्थाओं के शिक्षक भी शामिल थे। राज्यपाल कौन है हमारे? गुरमीत सिंह, जिन्होंने यह पुरस्कार प्रदान किया गया। अब है उत्तराखंड को रक्तदान अमृत महोत्सव में राष्ट्रीय स्तर पर मिला दूसरा स्थान। उत्तराखंड को रक्तदान अमृत महोत्सव में राष्ट्रीय स्तर पर दूसरा स्थान मिला। ये भी आपसे पूछ लिया जाता है कि जो उत्तराखंड है वो इस बार अमृत महोत्सव पर रक्तदान के लिए कौन से नंबर पर आया, तो दूसरे स्थान पर आया। एक अक्टूबर 2022 को दिल्ली में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया के हाथों प्रदेश के प्रभारी स्वास्थ्य सचिव को ने यह पुरस्कार प्राप्त किया। रक्तदान अमृत महोत्सव में प्रदेश भर में आठ हजार छह सौ बहत्तर यूनिट रक्त एकत्रित किया गया। भारत सरकार द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्म दिवस के अवसर पर 17 सितंबर से 1 अक्टूबर 2022 तक देश भर में रक्तदान अमृत महोत्सव आयोजित किया गया था। अब है अंतिम पुरस्कार जो कि उत्तराखंड गौरव सम्मान 2022 है। उत्तराखंड सरकार ने विभिन्न क्षेत्रों में उल्लेखनीय उपलब्धि के लिए राज्य की पाँच हस्तियों को वर्ष 2022 का उत्तराखंड गौरव सम्मान प्रदान किया गया। अब है इनमें जन कवि गिरीश तिवारी गिरदा, कवि और पत्रकार वीरेंद्र डंगवाल और देश के पहले chief of army staff Bipin Rawat को मरणोपरांत यह सम्मान प्रदान किया गया। तो बिपिन रावत का नाम आप बार बार सुन रहे होंगे, कल की वीडियो में भी सुना है। इन तीनों हस्तियों के अलावा राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल, ये भी उत्तराखंड से ही आते हैं अजीत डोभाल, और गीतकार व film censor board Prasoon Joshi, क्या ये उत्तराखंड के ब्रांड एम्बेसडर हैं, इनको गौरव सम्मान प्रदान किया गया। उत्तराखंड सरकार ने वर्ष 2021 में यह सम्मान देने की घोषणा की थी। 2021 के लिए उत्तराखंड गौरव सम्मान के लिए पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी, पर्यावरणविद अनिल जोशी, साहित्यकार रस्किन बॉन्ड, पर्वतारोही कौन है उत्तराखंड से बछेंद्री पाल और लोक गायक कौन है नरेंद्र सिंह नेगी, इनके नाम की घोषणा की गई थी। पिछली बार यह सम्मान दिया जाना संभव नहीं हो पाया था, इसलिए इस बार 9 नवंबर को राज्य स्थापना दिवस, हमारा जो राज्य स्थापना दिवस होता है वो कब होता है? 9 नवंबर 2000 को स्थापना हुई थी, तो 9 नवंबर को मनाया जाता है। इस अवसर पर 10 हस्तियों को यह पुरस्कार दिया गया। तो उत्तराखंड गौरव पुरस्कार कितने लोगों को मिला इस बार? 10 लोगों को यह पुरस्कार मिला था। तो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको इसी तरह उत्तराखंड विन्सर ईयर बुक से 2023 वाली जो नई बुक है, इसके जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि करंट अफेयर और उत्तराखंड जीके के रूप में पूछे जा सकते हैं, और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इस तरह के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर पेपर में भी आ चुके हैं और जो आपके पटवारी लेखपाल में हुए थे उसमें भी आए थे। बिपिन रावत से आपका वहाँ पर आया था, पुलिस कांस्टेबल के एग्जाम में आया था। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चन बनते जा रहे हैं। पुरस्कारों में आपका तीलू रौतेली पुरस्कार से एक क्वेश्चन आया था पटवारी लेखपाल में। तो जो उत्तराखंड विन्सर ईयर बुक है तो इसमें ना करंट अफेयर के क्वेश्चन दिए रहते हैं, साथ ही साथ आपको उत्तराखंड जीके की भी इसमें जानकारी हो जाती है, क्योंकि थोड़ा डिटेल में दिया रहता है। जैसे कि आपसे सीधे सीधे बोला जा सकता था कि उत्तराखंड गौरव सम्मान किस किस को दिया गया, लेकिन यहाँ पे थोड़ा एक्सप्लेन किया गया कि कौन किस क्षेत्र से संबंधित है, तो इससे आपको हेल्प मिल सकती है। अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद आ रही है देखना, तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बता देना कि आपको अगर ऐसी ही वीडियो लगातार देखनी है या नहीं देखनी है। अगर आपको पसंद नहीं आ रही है तो भी कमेंट करना कि इसमें और क्या सुधार किया जा सकता है, आपको किस तरह की वीडियो देखनी है। तो फ्रेंड्स, आई होप आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।